Archana's Veg Pakshala में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। श्राद्ध शुरू हो गए हैं, पंद्रह दिन के जो पितृपक्ष के दिन होते हैं वो शुरू हो गए हैं। तो इन दिनों हम अपने पितरों के लिए उनको याद करते हुए श्रद्धा की थाली तैयार करते हैं। तो चलिए आज मैं वही श्रद्धा की थाली आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। वैसे तो कई पकवान बना सकते हैं, लेकिन पांच मुख्य जो बनाते हैं वो मैं बना रही हूँ। तो किस तरीके से हम जल्दी से इन चीज़ों को तैयार कर सकते हैं, तो ये मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैं पहले मूंग की दाल है के पकौड़े के लिए दाल को मैंने भिगो दिया है। तो एक कटोरी दाल हमने भिगो दी है चार पाँच घंटे के लिए। फिर इसको मिक्सी में हम दरदरा पीस लेते हैं और एक बार खाली हमें इसको चलाना है। और जब दूसरी बार ये दरदरा पीस के ऐसे तैयार हो जाएगा तो इसके अंदर हम एक चम्मच खड़ा धनिया और एक चम्मच ही सौंफ और पंद्रह बीस काली मिर्च के दाने साथ में डाल के इसे हम पीस लेते हैं। जब ये पिस जाएगा तो हम इसको निकाल लेंगे और दूसरी बार जब दाल डालेंगे तो उसमें हम नमक डाल देंगे और डालकर बारीक पीसकर अलग से निकाल लेंगे और उसको खूब फेंटेंगे। जितना इसको फेंटते हैं उतने सॉफ्ट बनते हैं। अब हमने अदरक और हरी मिर्ची को बारीक चॉप करके इसमें डाल दिया है और इसे हम हिलाएंगे। और जो हमने धनिया लिया था उसको भी हमने एकदम बारीक से काट लिया था या फिर चॉप कर लेंगे और इसको खूब अच्छी तरह से फेंटेंगे जिससे कि पकौड़े सॉफ्ट बने। अब हम कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब तेल हमारा गरम हो जाएगा उसके बाद में कढ़ाई में धीरे धीरे करते हुए हम पकौड़ियाँ डाल लेते हैं। एक बार में जितनी भी पकौड़ियाँ आती है हम उसको कढ़ाई में डाल देंगे और डालने के बाद में इसको हम थोड़ा सा अलग करेंगे ताकि ये एक दूसरे से चिपके ना। जब हम पकौड़ी डालते हैं तो तुरंत हमें नहीं हिलाना रहता है। थोड़ी देर बाद में जब पकौड़ियाँ ऊपर आ जाती है उसके बाद में ही हम इसे चम्मच से हिला के अलग कर सकते हैं इस तरीके से, ताकि एक दूसरे से चिपके ना और अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। तो हम ऐसे छुड़ा लेंगे उसको एक दूसरे से और फिर झारे से अच्छी तरह से दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे। जब ये दोनों तरफ से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसी तेल में अब हम दही बड़ों के वड़े को तलेंगे। वड़ों के लिए हमने उड़द की दाल को अच्छी तरह से चार पाँच घंटे के लिए भिगो दिया था। इसको हम मिक्सी में बारीक पीस लेंगे। पीसते समय इसमें हम अदरक और नमक डाल के बारीक पीस लेंगे। दाल को हमने खूब अच्छी तरह से फेंट लिया था। पानी में डालकर हम चेक करेंगे, यदि ये ऊपर आ जाता है तो दाल हमारी दही बड़ों के लिए परफेक्ट बन गई है।
अब उसी तेल में हम दही बड़ों के लिए वड़ों को फ्राई करके निकाल लेते हैं। अब एक बड़े बर्तन में हमने गर्म पानी किया हुआ है। पानी अच्छी तरह से बॉईल हो जाएगा तो हम दही बड़ों के वड़ों को इसमें डाल देंगे और डालने के बाद में इसको हम कुछ देर के लिए ढक के रख देंगे और इसको फिर थोड़ी देर के बाद में इसको हम चलनी में निकाल लेंगे ताकि पानी इससे अलग हो जाए और ठंडा करने के लिए हम इसको रख देंगे। और तब तक हम दही बड़ों के लिए दही तैयार कर लेंगे। तो दही दही तैयार करने के लिए हमें दही को पतला करना है या फिर आप गाढ़ी वाली छाछ ले सकते हैं, लबान ले सकते हैं। तो इसके अंदर मसाले डालने हैं तो लाल मिर्ची अपने अंदाज से डालिए, थोड़ा सा चाट मसाला और इसमें काला नमक डाला हुआ है छान के, क्योंकि काला नमक मोटा मोटा हो जाता है ना कभी कभी मुंह में आता है, तो इसके लिए इसको छान लिया है। और जीरे पाउडर को भी हमने भुना जीरा पाउडर को छान लिया है। थोड़ा सा हम इसमें सफ़ेद वाला नमक मिलाएंगे और कम से कम इसमें तीन चम्मच हम शक्कर मिलाएंगे। शक्कर हम इसलिए मिलाते हैं कि दही बड़े यदि बाहर रखे रहते हैं तो ज़्यादा खट्टे ना हो, इसलिए शक्कर मिलाना ज़रूरी हो जाता है। फिर इसमें एक चम्मच हम धनिया, ये पुदीना का पाउडर हमने इसमें डाला है और हरी हरी धनिया हम बाद में डालेंगे, जब तैयार हो जाएगा तो हरी धनिया और चटनी बाद में डालेंगे तैयार होने के बाद में। अब इसमें हमने थोड़ा दही और मिला दिया है और इस, इसके अंदर तैयार दही में वड़ों को हम डाल के ढक के रख देंगे ताकि अंदर तक इसमें पूरा ये जूसी हो जाए और अंदर तक इसमें दही बड़े भर का जो दही होता है वो भर जाए और बहुत सॉफ्ट हो जाए। इस तरीके से दही बड़े बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और मसाला इसमें ऊपर से आप और भी डाल सकते हैं। अब हम खीर बनाएंगे। तो खीर बनाने के लिए हमने एक लीटर दूध को गर्म करने के लिए रख दिया है और चार चम्मच चावल को हमने भिगो के रख दिया है। दूध में एक दो उबाल आ जाए अच्छी तरह से, तब हम अपने भीगे हुए जो हमने चावल को अच्छी तरह से धोकर वॉश करके रखे हुए थे, तो अब उसको चावलों को हम खीर में डाल देंगे। और खीर में डालने के बाद में मधी मधी आंच पर खीर को हम पकाएंगे जब तक कि चावल पूरी तरह से पक ना जाए। चावल पक चुके हैं, खीर भी गाढ़ी हो गई है। अब हम इसको आंच से उतार कर अलग रख देंगे। अब इसमें हम शक्कर डालेंगे। खीर को हमने ढक के रख दिया था, इसको हम अलग रख देंगे। और अब इसमें डायरेक्ट शक्कर नहीं डालेंगे। हमने एक पैन लिया हुआ है, पैन को हमने गैस पे रखा है और इसमें हम चार चम्मच शक्कर डाल देंगे। शक्कर ज़्यादा भी डाल सकते हैं, यदि मीठा ज़्यादा खाते हैं तो शक्कर ज़्यादा डालिए। और पैन में हमें पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस शक्कर को ही इसी तरह से हमें पिघलाना है, मतलब कैरेमलाइज करना है। इससे शक्कर का कलर एकदम गोल्डन हो जाता है धीरे धीरे। तो इस तरह से हम धीरे धीरे ही इसे मध्य आंच पर ही हमें इसको अच्छी तरह से मेल्ट होने देना है।
और जब ये अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगी तो बीच बीच में हमें इसे चेक करते रहना है। तो जब ये मेल्ट हो जाएगी तो इसमें थोड़ा सा हम घी डालेंगे। घी हम थोड़ा एक चम्मच ही डालेंगे, ज़्यादा हमें घी नहीं डालना है। तो पहले तो देखना है यदि पूरी तरह से शक्कर मेल्ट हो चुकी है तभी हमें घी डालना है, उससे पहले हमें घी नहीं डालना है। तो शक्कर पूरी तरह से मेल्ट हो चुकी थी तो हमने एक छोटी वाली चम्मच घी की डाल दी है और घी डालने के बाद में देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। और अब हम इसको खीर में मिला देंगे। तो इससे खीर का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और खीर का कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है। और अब हम उसी के अंदर एक चम्मच घी और डालेंगे। और जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए, ड्राई फ्रूट्स अपने हिसाब से कोई भी ले सकते हैं, काजू, पिस्ता, बादाम, कोई भी इसे ले सकते, इसमें डाल सकते हैं। किशमिश किशमिश भी सब कुछ इस घी में ही डाल के अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है और ज़्यादा तेज़ फ्राई नहीं करना है। जब ये फ्राई हो जाए तो इसमें हमें थोड़ा सा दूध मिलाना है और कंडेंस मिल्क डालेंगे। हमने इसमें शक्कर भी डाली है और कंडेंस मिल्क दोनों डाला है। तो इस तरह से हम कंडेंस मिल्क को दूध के साथ में अच्छी तरह से पका लेते हैं और पकाने के बाद में इसे हम खीर में मिला देंगे। तो इस कंडेंस मिल्क डालने के बाद में भी खीर का कलर बहुत अच्छा आता है। अब हम इसको खीर के अंदर डाल के हिला देंगे। अब खीर के अंदर हम आधी चम्मच इलायची का पाउडर डालकर इसे अच्छी तरह से हिला देंगे। स्वादिष्ट खीर बनकर तैयार हो गई है। तीन चीज़ बनकर तैयार हो गई है, Pakode, dahi vade और खीर। अब हम पूड़ी और आलू की सब्जी तैयार करते हैं। सब्जी बनाने के लिए हमने दो आलूओं को अच्छी तरह से धो लिया था और इसके दो टुकड़े कर लिए, यानी दो आलूओं के चार बराबर टुकड़े करके कुकर में हमने इसको बॉईल कर लिया था। अब हमने एक टमाटर को अच्छी तरह से धो लिया है और या तो टमाटर को पीस के पेस्ट बना लीजिए और नहीं तो इस तरीके से कसनी से कस लीजिए। कसनी से कसने से इसका छिलका तो अलग निकल जाएगा और ये जल्दी भी हो जाता है। तो इस तरह से कसनी से हमने एक टमाटर को अच्छी तरह से कस लिया है और छिलके को हम फेंक देंगे। अब हम मसाला तैयार करेंगे। तो एक कटोरी में पानी में हमने एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे। इसमें हमें हींग नहीं डालना है क्योंकि ये पूरी तरह से सात्विक है इसलिए। अब एक पैन को हम गैस पे चढ़ा देंगे और इसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल कोई भी डाल सकते हैं जो भी आप खाते हैं। तेल जब थोड़ा गर्म हो जाएगा तो उसमें हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरे को पकने देंगे। जैसे ही जीरा अच्छी तरह से पक जाएगा इसमें हम मसाला डाल देंगे और तुरंत हम ढक्कन लगा देंगे। कुछ देर के बाद में इसमें हम टमाटर डाल देंगे और पूरा जब तक ये मसाला तेल ना छोड़े तब तक हम इसे पकाते रहेंगे इसी तरह से। अब हम सभी उबले हुए आलूओं को हाथ से इस तरीके से तोड़ लेंगे और रख देंगे अलग।
अब हम देखेंगे कि मसाला तेल छोड़ने लगा है तो जो उबले हुए आलू हमने हाथ से तोड़ के रखे थे, वो हम इसमें मिला देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद में इसमें हम गर्म पानी डाल देंगे। जितना हमें पतली सब्ज़ी चाहिए, हम उतना गर्म पानी इसमें मिला देंगे। ये सब्ज़ी पतली ही ज़्यादा अच्छी लगती है और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट भी लगती है। और फिर अब इसके अंदर हम कटा हुआ हरा धनिया और नमक डाल देंगे। ये सब्ज़ी तैयार है। अब हम पूरी के लिए कड़क आटा गूंद कर तैयार कर लेते हैं। आटे से हम लोइयाँ तोड़ लेते हैं और सभी लोइयों से हम गोल गोल पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो पहले हम पूरियाँ बनाकर बेल कर रख लेंगे और बाद में कढ़ाई में तेल गरम करके इसको फ्राई करेंगे। तेल गरम हो चुका है, इसमें सभी पूरियाँ हम डालकर फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से सभी पूरियाँ फूल जाती है। जब आटा, पूरी का आटा जब अच्छा लगता है तो पूरियाँ सब फूल जाती है। तो पूरी का आटा थोड़ा सख्त गूंदना चाहिए। लीजिए, श्रद्धा से बनाई गई श्राद्ध की थाली बनकर तैयार हो गई है। आप भी इस तरीके से बनाइए और आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you.